जन्वा टैम्स के नीज रूम से मैं आपके साथ सोहेल चंद्रियान्टू को लेकर नासा की तरफ से आई बड़ी खबर चंद्रियान्टू को लेकर एक नई जानकारी सामने आई है अमेरिकी अंत्रिक्स एजनसी नासा की तरफ से जारी बयान के बाद एक बार फिर विक्रम लेंडर की इस तिथी को लेकर नई जानकारी सामने आने वाली है अमेरिकी अंत्रिक्स एजनसी नासा ने विक्रम के बारे में कोई सूच ना देने की उमीद जताई है क्योंकि उसका Lunar Regnescence Orbiter LRO उसी इस्थान के उपर से गुजरेगा जिस इस्थान पर भारतिये लेंडर विक्रम के गिरने की संभावना जिताई है अमेरिकी Antrics Agency National Aeronautics and Space Administration बहुत जल्ब भारतिये मून लेंडर विक्रम की इस्तिथी की जानकारी दे सकीगी अमेरिकी Antrics Agency ने इससे पहले कहा था कि उसका LRO 17 सितंबर को विक्रम की लेंडिंग साइट से गुजरा था और उस छेतर की हाई रिजॉल्यूशन तस्वीर पाई थी नासा ने कहा है कि Lunar Regnescence Orbiter Camera LROC की टीम को हलाकी लेंडर की इस्तिथी या तस्वीर नहीं मिल सकी थी नासा ने कहा है जब लेंडिंग छेतर से हमारा और्बिटर गुजरा तो वहाँ धुनला पन था और इसलिए छाया में अधिकांस भाग छिप गया संभव है कि विक्रम लेंडर पर छाई में छिपा हुआ है LRO जब अक्टूबर में वहां से गुजरेगा तब वहां प्रकासा नुकूल होगा और एक बार फिर लेंडर की इस्तिथी या तस्वीर लेने की कोशिश की जाएगी जन्वाट टाइम्स के साथ बने रहने के लिए जन्वाट टाइम्स के निउस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद